हिंदुस्तान के सियासी चेहरे गली से लेकर संसत्त तक जनता का विश्वास जनता की आवाज नेताओं की कहानी उनकी जुबान सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दल में है देखना है जोर कितना बाजुए कातल में है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रक्षा तिवारी और आप देख रहे हैं SPN 9 News एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने खास प्रोग्राम Public Face में जहां आज हम बात करेंगे भारती वायू सेना के उस बहादुर शक्स की जिसकी बहादुरी से दुश्मन देश के पसीने चूट रहे हैं जी हां आज हम बात करने वाले हैं पुलवामा में शहीद हुए जवानों की शहादत का पाकिस्तान से बदला लेने वाली एयर स्ट्राइक के हीरो रहे और भारती वायू सेना के प्रमुक एवब 25 वे एयर चीफ मार्शल बिरेंद्र सिंग धनोवा के बिरेंद्र सिंग धनोवा यानी की B.E.S. धनोवा हमेशा से ही कारगिल युद्ध सेन की बहादरी के चर्चे चले आ रहे हैं देश की थल सेना में एक एहम भूमी का और एक पराक्रम का परिचे दे चुके B.E.S. धनोवा अब देश की बायू सेना में भी एक एहम और सराहनी भूमी का निभाते हुए नजर आ रहे हैं एरफोर्स द्वारा की गई एरस्ट्राइक से तो पूरा देश खुशी में जूमता हुआ नजर आ रहा है लेकिन ये मुम्किन हो पाया है सिर्फ और सिर्फ एक कुशल निर्तित्व की वज़ा से जो की थी B.E.S. धनोवा ने उन्होंने ना सिर्फिस एरस्ट्राइक की प्लानिंग की बलकी से सफलता पूर्वक अंजाम भी दिया तो आज हूं अपने इस प्रोग्राम में आपको लेकर चलेंगे B.E.S. धनोवा से चीफ मार्शल बिरेंद्र सिंग धनोवा बनने तक की दिल्चस्त कहानी की ओर वायुसेना के प्रमुख के तोर पर जाने जाने वाले B.E.S. धनोवा का जन्म 7 सितंबर 1957 में देवघर में हुआ था एर चीफ मार्शल के पिता सरायन सिंग जुलाई 1964 ते लेकर जुलाई 1968 तक राची के डीसी रहे थे इनके पिता ने 1957 में दुमका जिले के देवघर में सिविल SGO के रूप में भी सेवा दी थी उसके बाद 1980 के दशक में एके कृत बिहार सरकार में मुख्य सचीव भी रहे थे धनोवा के पिता ने अपनी उम्र का एक लंबा समय भारत की सेवा में समर्पित किया है पंजाब प्रांत में गवर्नर के सलाहकार के रूप में भी वे काम कर चुके हैं एर चीफ मार्शल धनोवा की प्रारंबिक सिक्षार राची के सेंट जेवियर स्कूल से पूरी हुई थी बिरन्र सिंग धनोवा सैन्य महा विद्याले देहरादून के स्टुडेंट भी रहे हैं और अपने ग्राजुएशन में बियस धनोवा ने राश्ट्री रक्षा अकाडमी से पूरी की धनोवा ने 1992 में रक्षा सेवाओ के स्टाफ कॉलेज से स्टाफ कोर्स वेलिंग्टन से पूरा किया विदेशी धर्ती पर भारती वायू से न प्रसिक्षट दल के नेता होने के साथ ही उन्होंने डिफेंस सर्विसेस स्टाफ कॉलेज वेलिंग्टन में वरिस्ट वायू प्रसिक्षट और साथ ही मुक्ष वायू प्रसिक्षट के रूप में भी काम किया अगर धनोवा की व्यक्तिकर जिंदिगी से जुड़ी कड़ियों के बारे में हम आपको बताएं तो उनकी पतनी का नाम कमल प्री थे और उनका बेटा जस्मान भी है जिसने अपना ग्रैजेशन लौ सब्जेक्ष से पूरा किया है भारती वायू सेना किसी भी परिस्थिती का डट कर सामना कर सकती है और कितनी भी शॉट नोटेस हो हम युद्ध करने में सक्षम है और उसमें हम जीत भी दर्ज करेंगे ये कहना है भारती वायू सेना के प्रमुक बी एस धनोवा का नाम धीरे धीरे लोगों के बीच उभरता जा रहा है और चर्चाओं में भी आता जा रहा है लेकिन आपको बता दे इसके पहले भी धनोवा का नाम एक बार चर्चाओं में आया था जब उनके घर में काम करने वाले एक ये वक्की संदिक्द परिस्थितियों में मौत हो गई थी खेर उस टाइम तो धनोवा का नाम बहुत ही ज़ादा सुर्खियों में आया लेकिन उसके बाद धीरे धीरे ये मामला थंडा पड़ गया था धनोवा जितने चर्चित रहे हैं उतनी ही विवादों का भी हिस्सा रहे हैं लेकिन आखिद वो क्या ऐसी कौन से चीज हुई जिससे बीएस धनोवा भारती वायू सेना के इतने प्रमुक्ष चहरे और इतने महतपूर व्यक्तित्व बन गये आईए हम आपको बताते हैं उ उन्होंने कई सारे लडाकू विमानों को भी हवा में बखू भी उडाया एयर चीफ मार्शल को मिग 21, मिग 29, SPEC 80 जगवार, सुखोई 30, MKI, HJT 16 किरन विमान उडाने का लंबा अन्भो रहा है उनकी मिग 21 को हवा में आधी घंटे तक उडाने की एक वीडियो भी कुछ समय पहले तक सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हुई थी वायुसेना का हिस्सा रहे धनोवा ने 1999 में कारगिल युद्ध के दौरान जमीनी हमला करने वाले लडाकू विमानों का भी बखू भी संचालन किया है विया ग्रीम पंक्ति के लडाकू स्क्वाडरन के कमांजिंग अफिसर बनाए गये और इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने अपनी इस बूमिका को अच्छी तरह से निभाने में कोई कसन नहीं छोड़ी थी उनकी लीडर्शिप में स्क्वाडरन ने उचे इलाकों में रात में बंबारी के नए तरीकों का उप्योग किया था जिने उस से लिए युद्ध सेवा मेडल और वायू सेना मेडल से सम्मानित भी किया गया अब तक एक कोशल नेत्रित्व करते हुए भारती वायू सेना को बुलंदियों तक पहुचाने में बियस धनोवा ने एक बहुत बड़ा योगदान दिया है आने वाले समय में भी हमें भारती वायू सेना से इसी तरह की कारी कुशलता तत्पटा और बहादुरी की उम्मीद है और बियस धनोवा के रहते हुए ये पूरी पूरी तरह संभव भी है एलोसी के पार जाकर पुलवामा पर लिये गए बदले और पाकिस्तान दोरा भेजे गए लड़ाकू विमान के धराशाई करने पर हम भारती वायू सेना को सलाम करते हैं और ये देखना काफी दल्चस्प होगा कि आने वाले समय में भारती वायू से ना हमारे सुरक्षा में और किस तरह के कदम उठाती है और किस तरह से एक ततपर भूमी का निभाती है आज के लिए इतना ही अब हम लेती हैं आपसे इजाज़त लेकिन इस वादे के साथ कि अब एक बर्फर से हाजर होंगे एक खास चहड़े की खास कहानी के साथ तब तक के लिए जैहिंद हिंदूस्तान के सियासी चहरे गली से लेकर संसथ तक जनता का विश्वास जनता की आवाज नेताओं की कहानी उनकी जुबान